नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। bihar board दसवीं की परीक्षा 14 फरवरी यानी कि मंगलवार से शुरू होने वाली है और इसको लेकर के छात्र छात्राएं पूरी तरह से तैयारी में हैं। bihar board ने इस बार काफी कुछ बदलाव भी किया है। मैं बता दूं कि एग्जाम टाइमिंग और रिपोर्टिंग टाइमिंग में बोर्ड ने बदलाव किया है। छात्र छात्राओं को काफी एहतियात के साथ परीक्षा केंद्र में जाना है। बोर्ड ने यह तय किया है कि एग्जामिनेशन का टाइमिंग से आधे घंटे पहले छात्र और छात्राएं सेंटर में एंट्री कर लेंगे। और क्या कुछ है ये जानते हैं। बिहार में मैट्रिक की परीक्षा देने जा रहे छात्रों की टाइमिंग क्या कुछ बदलाव हुआ है, इसकी जानकारी बोर्ड ने अपने आधिकारिक Twitter हैंडल पर दी है। शेड्यूल के मुताबिक सूबे में दसवीं की परीक्षा 14 फरवरी से शुरू होकर 22 फरवरी तक चलेगी। एग्जाम दो शिफ्ट में होंगे। पहली शिफ्ट में परीक्षा सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर शुरू होगी, ये एक बजकर पैंतालीस मिनट तक चलेगी। पहली पाली में पेपर देने जा रहे परीक्षार्थियों को सुबह नौ बजे एग्जामिनेशन सेंटर पर पहुंचना होगा। और इसी तरह दूसरी पाली की परीक्षा की भी टाइमिंग में बदलाव किया गया है। बोर्ड ने अब डेढ़ बजे से शुरू होने वाले परीक्षा को दो बजे से कर दिया है। अब परीक्षार्थी दो बजे से आधे घंटे पहले सेंटर में एंट्री कर लेंगे, दो बजे से एग्जाम देना शुरू करेंगे जो पांच बजकर पंद्रह मिनट तक चलेगा। आपको यह भी बता दूं कि बोर्ड ने यह तय किया है कि आप लोग जूते मोजे पहन करके नहीं जाएंगे, साथ में मोबाइल लेकर के नहीं जाएंगे। और क्या कुछ है ये मैं बताता हूं। इस तरह से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने दोनों पालियों की परीक्षा में बड़ा बदलाव किया है। समिति ने मैट्रिक की दूसरी पाली में होने वाली परीक्षा के समय में बड़ा बदलाव किया है। इस बार बिहार के मैट्रिक परीक्षा में कुल सोलह लाख सैंतीस हजार चार सौ चौदह परीक्षार्थी शामिल होंगे। इनमें आठ लाख इकतीस हजार दो सौ तेरह छात्राएं और आठ लाख छह हजार दो सौ एक छात्र हैं। तो सुना आपने, ये सारा कुछ ध्यान देने की जरूरत है। बाकी जो है आप bihar board के ऑफिशियल Twitter हैंडल पर भी देख सकते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए शुभकामना है, आप लोग बेहतर ढंग से परीक्षा केंद्र पर जाइए, परीक्षा दीजिए और जो भी बोर्ड ने तय किया है उन मानकों का ख्याल रखिए। जूते मोजे पहन करके नहीं जाइए, चीट पुर्जे लेकर के नहीं जाइए, मोबाइल लेकर के नहीं जाइए और बेहतर ढंग से परीक्षा दीजिए। इन्हीं बातों के साथ अब तक के लिए बस यही तक। फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक deswanews देखते रहिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।